अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको WhatsApp के अंदर Live Location शेयरिंग के बारे में बताऊंगा। अगर आप लोग मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर देखें तो यहाँ पे सबसे नीचे आपको ऑप्शन नज़र आ रही होगी अटैचमेंट की ऑप्शन। अटैचमेंट की ऑप्शन के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नज़र आती है लोकेशन की। तो यहाँ पे अगर आप लोग इस लोकेशन की ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं तो अब आपके सामने जो है वो शेयर Live Location आ जाती है। यानी कि अगर आप लोग WhatsApp के ऊपर किसी को अपनी Live Location सेंड करना चाहते हैं तो आप लोगों ने इस Live Location के ऊपर क्लिक करना है। इस Live Location के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आ जाती हैं कि आप जो है इस लोकेशन को एक घंटे के लिए, पंद्रह मिनट के लिए या आठ घंटों के लिए शेयर करना चाहते हैं। अब ये जो Live Location है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप में से अक्सर लोग जो हैं उनको इस Live Location के बारे में नहीं पता। अगर आप लोग इस तरह अपनी लोकेशन को सेंड करेंगे तो उससे ये होगा कि जिस बंदे को आपने लोकेशन सेंड की है अगर वो आपको चाहे तो देख सकता है कि किस किस जगह पे हैं अभी आप। उन घंटों के अंदर जितना टाइम आप लोगों ने सेट किया होगा वो आपकी लोकेशन को देख सकता है। यानी कि अगर आपसे कोई दोस्त मिलने के लिए आता है तो आप उसको कहते हैं कि आपको Live Location सेंड कर दे, फिर उसके बाद अपने मोबाइल के ऊपर आप लोग देखते रहते हैं कि वो इस वक्त कहाँ पे पहुँचा है। Live Location का ये फ़ायदा है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं आठ घंटों के लिए अपनी Live Location जो है वो सेंड कर देता हूँ यहाँ से सिलेक्ट करके, ठीक है। अब आठ घंटों के लिए मैंने ये जो Live Location है अपनी सेंड की है। अब जिसको मैंने ये Live Location सेंड की है अगर वो इसके ऊपर क्लिक करेगा तो आठ घंटों तक वो मेरी Live Location जो है वो देख सकता है कि मैं किस जगह पे हूँ। अब मैं इसको ओपन करता हूँ यहाँ पे, तो आप देखें यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर अगर आप क्लिक करें तो आप मैप यहाँ से चेंज करते हैं। यहाँ पे आपको मैप नज़र आ रहा होगा सैटेलाइट इमेज का, यहाँ से आप मैप को चेंज भी कर सकते हैं। डिफरेंट मैप आपके पास है। टेरेन व्यू में मैं कर लेता हूँ, यहाँ से टेरेन व्यू हो गया, फिर मैं सैटेलाइट व्यू कर लेता हूँ। इस तरह इस लोकेशन का ये फ़ायदा है कि जब भी आप इस लोकेशन को सेंड करेंगे तो जिसको आप सेंड करते हैं वो बंदा आपकी लोकेशन को देख सकता है जितने टाइम के लिए आपने सेट किया है। उसका फ़ायदा ये है कि बार बार आपको कॉल करने की या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपकी Live Location वहाँ पे उसको पता चल रही होगी कि आप इस वक्त कहाँ हैं। उम्मीद करता हूँ कि WhatsApp के अंदर ये जो हिडन फीचर है लोकेशन के हवाले से आपको पसंद आया होगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि इस तरह की अपडेटेड वीडियोस आप लोग देखते रहें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।